Namaskar dosto, मेरा नाम है Mohit sharma और स्वागत है आपका अपने ही channel Barbarik coaching में। आज की हमारी डेट है 22nd May, तो 22nd May को मनाया जाता है international day for biological diversity. Video रहने वाली है H B triple S B, H P P S C, H S allied police और हिमाचल प्रदेश के वेरियस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इस समय हिमाचल प्रदेश में जो कोरोना केसेस के टोटल केस हैं वो बढ़कर 152 हो गए हैं। इसमें डेथ आपकी 4 व्यक्ति की हुई है और रिकवर्ड आपके 55 हैं और एक्टिव केस आपके इस समय 90 हैं। ये ऑफिशियल साइट से पूरा का पूरा डाटा उठाया गया है, तो आप चेक कर सकते हैं। ये 22 मई की है। बात करते हैं आज के सवाल की। आज का हमारा सवाल है, किस व्यक्ति ने यह शपथ ली थी कि वह आज़ादी तक काले कपड़े ही पहनेंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और तस्वीर में आप उन व्यक्ति को देख सकते हैं, बाबा कांशीराम। लेकिन ऑप्शंस आपको दी गई हैं पहाड़ी बुलबुल, स्याह पोश जनरल, थर्ड सत्यानंद स्टोक्स और फोर्थ फर्स्ट और सेकंड दोनों। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, फर्स्ट और सेकंड। पहाड़ी बुलबुल भी आपके बाबा कांशीराम ही हैं, स्याह पोश जनरल भी आपके बाबा कांशीराम ही हैं। तो ये अलग अलग नाम से कैसे जाने गए और कब जाने गए, इसको विस्तार से जानेंगे। परंतु उससे पहले ये जो ऑप्शन सत्यानंद स्टोक्स दी गई है इन पे थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो ये जो व्यक्ति सत्यानंद स्टोक्स हैं ये शिमला से संबंधित हैं और इनका नाम है सैम्यूल इवांस स्टोक्स। और ये शिमला जिले के कोटगढ़ में 1918 में अमेरिकी किस्म इन्होंने लगाए थे। अमेरिकी किस्म के सेब इन्होंने लगाए थे, ना कि अमेरिकी किस्म। तो इस चीज़ को करेक्ट कर लीजिएगा, अमेरिकी किस्म के सेब 1918 में कोटगढ़ में। तो बात करते हैं विस्तार से बाबा कांशीराम जी के बारे में। तो देखिए, देश बड़ा है कौम बड़ी है जिंद अमानत उसदी, कुलजा मत्था टेकी ने कहा इनकलाब बुलाना, कांशी अस्सा फेरी जेल्हा जाना। इस गीत को गा गा कर सुनाने वाले और लोगों में अपनी देशभक्ति के प्रति त्याग और बलिदान की भावना जगाने वाले बाबा कांशीराम का जो जन्म हुआ है वो कांगड़ा के डाडा सिब्बा के गांव पदियाली में हुआ। जिस दिन ये पैदा हुए उस दिन तारीख थी आपकी 11 जुलाई अठारह सौ बासी। इस दिन ये पैदा हुए और ये काले कपड़े का जो पूरा का पूरा मैं अभी आपको सवाल में पूछा तो 23 मार्च 1931 को इस तरह से हुआ कि सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को लाहौर में फांसी देने की घटना जब कांशीराम को पता चलती है तो उनको बहुत ही बड़ा अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। इस कारण उन्होंने एक शपथ ली थी कि वो सारी साल यानी कि अब जब तक आज़ादी नहीं मिलेगी तब तक काले वस्त्र ही धारण करेंगे और उसके बाद उन्हें स्याह पोश जनरल के नाम से भी नवाजा गया। तो आप समझ पाए कि स्याह पोश जनरल क्यों कहा गया, जो आपको ऑप्शन में दिया गया था सेकंड ऑप्शन में। बात करते हैं पहाड़ी बुलबुल के बारे में। देखिए, बाबा कांशीराम का खिताब यानी कि इन्हें पहाड़ी बुलबुल का जो खिताब दिया गया था, वो दिया गया था सरोजिनी नायडू के द्वारा। ठीक है? अब देखिए, जो काले कपड़े का जो मैंने आपको बताया, इसमें आपके दो रीजन बनते हैं। एक रीजन तो बना कि लाहौर में फांसी वाला जब इन्होंने शपथ ली, एक ऐसा भी कहा जाता है उन्नीस में सुजानपुर टिहरा में ताल में, सुजानपुर टिहरा है, वहां पर जगह है ताल, वहां पर सम्मेलन हो रहा था। तो उस समय वहां पर जो लोग आए हुए थे, पुलिस ने वहां पर उनकी बहुत पिटाई की। तो उसी सम्मेलन में बाबा कांशीराम भी थे आपके, और साथ ही साथ इसके आपके हरदे सॉरी साथ ही साथ इसके ठाकुर हजारा सिंह भी थे, और इसी के साथ चतर सिंह भी थे, वो सम्मेलन में थे और वहां पर काफी पिटाई हुई। तो इस कारण भी कहा जाता है कि बाबा कांशीराम ने काले कपड़े की शपथ ली। तो देखिए, अब यानी कि सवाल आप तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा कि दो तरह से बन रहा है, परंतु देखिए अब आपको जिस ऑप्शन में जाएगा वैसे डिसाइड कीजिएगा, क्योंकि दोनों ऑप्शन आपको इकट्ठी नहीं आ सकती। अगर दोनों आएंगी तो कोई भी कर लीजिए, दोनों ठीक, को एक ठीक हो जाएगी पक्का। ठीक है, अब बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी भी कहा जाता है। पहाड़ी गांधी का जो खिताब इन्हें दिया गया था वो दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। ठीक है, तो पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम के तीन नाम हुए। पहला जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया, पहाड़ी गांधी, दूसरा पहाड़ी बुलबुल और तीसरा आपका स्याहपोश जनरल। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हेल्पलाइन नंबर के बारे में। सैनिटाइजर के छिड़काव के लिए, घरों से कूड़ा ना उठने पर, बिजली संबंधी शिकायतों के लिए, संक्रमित होने पर, राशन और गैस के लिए आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जल्द ही आपको हिमाचल प्रदेश के स्वतंत्रता सेनानियों के ऊपर बहुत ही जल्द वीडियोस बनना नजर आएंगी। That's enough for today, thank you.